नमस्कार, मैं हूं शालिनी और आप देख रहे हैं Pradesh Tak. मध्यप्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर जहां एक तरफ टिकट का ऐलान किया जा रहा है, वहीं नेताओं का दल बदल का दौर भी लगातार जारी है। कभी नेता कांग्रेस से bjp में जा रहे हैं तो कभी bjp कांग्रेस के नेताओं को अपनी तरफ करने में कामयाब हो रही है। इसी दल बदल वाली कड़ी में सत्तारूढ़ bjp ने दमोह से कांग्रेस के वरिष्ठ नेता raghvendra singh lodhi को अपने खेमे में शामिल कर लिया है। सी एम shivraj singh chouhan ने उनका पार्टी में स्वागत किया है। आपको बता दें, पांच साल बाद raghvendra singh lodhi की पार्टी में वापसी हुई है। साल दो हज़ार अठारह में दमोह की जबेरा विधानसभा से टिकट नहीं मिलने से नाराज होकर उन्होंने bjp से किनारा कर लिया था और जबेरा से निर्दलीय ही चुनावी मैदान में उतर गए थे। हालांकि यहां उन्हें पच्चीस हजार से भी कम वोट मिले थे। दरअसल राघवेंद्र सिंह ने मंत्री प्रहलाद पटेल पर कई आरोप लगाकर पार्टी छोड़ दी थी। अब एक बार फिर उन्होंने bjp का हाथ थाम लिया है। उन्होंने मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan, मध्यप्रदेश के चुनाव प्रभारी भूपेंद्र यादव की मौजूदगी में bjp को ज्वाइन किया है। वहीं दूसरी ओर bjp के कई नेता कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के साथ चले गए हैं। बीते दिनों ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक संजय फक्कड़ आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए थे। अब देखना यह है कि आखिर ये दल बदल का सिलसिला कब तक जारी रहने वाला है।
देश दुनिया और अपने आसपास की ताजा तरीन वीडियो को देखने के लिए Pradesh Tak को लाइक करें, फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। साथ ही ऐसी ताजा अपडेट के लिए Pradesh Tak डॉट कॉम पर विजिट करें।